राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो देखिए, कार्तिक का पवित्र महीना चल रहा है। इस महीने में प्रातः स्नान का, दान का, दीपदान का महत्व बहुत ज़्यादा है। इस महीने में दीपदान करने से बाकी दिनों की अपेक्षा हमें कई गुना होकर फल मिलता है। तो आप दीपदान जरूर से करें। तो चलिए अब हम जानते हैं कि तुलसी जी के पास हम 108 बाती का दीपदान कैसे करें और हम दीपक कैसे बनाएं। तो देखिए, दीपक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कलावा लिया है। आप अपनी सुविधा अनुसार कलावा भी ले सकते हैं या फिर आप कच्चा सूत भी ले सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे 3 तार का कलावा लिया है। अगर आपके पास ज़्यादा तार का कलावा है तो फिर आप ज़्यादा तार का कलावा ले लें। तो देखिए, 3 तार से हम बाती बनाएंगे और जब हम ज़्यादा बाती का दीपक बनाते हैं तो फिर हम कलावे से ही दीपक बनाते हैं। अब देखिए, मैं यहाँ पे 108 बाती का दीपक बना रही हूँ। आप 108 बाती का बना सकते हैं या फिर आप इससे ज़्यादा बाती का दीपक भी बना सकते हैं। अब हम कलावे को इस तरह से उंगलियों पे रख लेंगे और हम इस तरह से देखिए घुमाते हुए बाती बना लेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पे 3 तार का कलावा लिया है और मुझे 108 बाती का दीपक बनाना है। तो हम इसे 36 बार इस तरह से देखिए घुमा के लपेट लेंगे। तो ये हमारा 108 बाती का दीपक बन के तैयार हो जाएगा। इसी तरह आप अपने कलावे के हिसाब से घुमाकर गिन कर बाती बना लें। अब देखिए, यहाँ पे हमारा 36 बार पूरा हो गया है। तो हम यहाँ से कलावे को तोड़ देंगे या फिर आप कैंची की मदद से काट भी सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे 108 बाती का दीपक बना के तैयार कर लिया है। अब आप चाहें तो इसे ऐसे भी जला सकते हैं या फिर आप कैंची की मदद से बीच से इस तरह से देखिए काट लीजिए। इसके बाद आप दीपदान कीजिए। तो देखिए, हमने यहाँ पे 108 बाती का दीपक बना के तैयार कर लिया है। अब आप अपनी सुविधा अनुसार घी में या फिर तिल के तेल में इसे जला सकते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे सुबह दीपदान कर रही हूँ। तो मैंने तुलसी जी को जल अर्पित कर दिया है, भोग लगा दिया है। अब हम दीपक जलाएंगे। तो थोड़े से अक्षत का हम आसन दे देंगे और हम दीपक जलाएंगे। आप किसी न किसी चीज़ का आसन देकर ही दीपक को रखें। अब दीपक में हम थोड़े से तिल डाल देंगे और देखिए, आप यहाँ पे तिल के तेल का या घी का भी दीपक जला सकते हैं। अब हम दीपक को प्रज्वलित कर लेंगे और मैं यहाँ पे 108 बाती का दीपदान कर रही हूँ। आप अपनी सुविधा अनुसार ज़्यादा बाती का दीपदान भी कर सकते हैं। तो देखिए, हमने दीपक जला लिया है। अब हम दीपक की पूजा करेंगे। तो हम दीपक को रोली से तिलक कर देंगे। इसके बाद हम धूप दिखा देंगे सभी को। तो तुलसी जी को, आंवले वृक्ष को, पथवारी माता को, सभी को हम धूप दिखा देंगे।
अब देखिए हमने जो दीपक जलाया है उससे हम आरती करेंगे। तो हम प्रेम पूर्वक तुलसी माता की, इसके बाद से हम आंवले वृक्ष की और पथवारी माता की, सभी की हम प्रेम पूर्वक आरती करेंगे। और देखिए ये दीपदान मैं सुबह ब्रह्म मुहूर्त में कर रही हूँ। आप अपनी सुविधा अनुसार सुबह या फिर शाम के समय भी कर सकते हैं। अब हम देखिए हाथ में थोड़े से जल लेके दीपक के ऊपर से इस तरह से वार लेंगे। इसके बाद हम हाथ जोड़कर जाने अनजाने में अगर हमसे कोई भूल चूक हुई हो तो हम तुलसी माता से क्षमा याचना कर लेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। अब देखिए कार्तिक का महीना बहुत ही पवित्र और पावन महीना है। अगर आप किसी भी कारण से कार्तिक स्नान नहीं कर पा रहे तो फिर आप सिर्फ दीपदान भी कर सकते हैं और आप दीपदान ज़रूर से करें। इस महीने में दीपदान करने का फल बाकी दिनों की अपेक्षा हमें कई गुना होकर मिलता है, इसलिए आप दीपदान ज़रूर से करें। दीपदान आप अपनी सुविधा अनुसार जितनी बाती का करना चाहे उतनी बाती का कर सकते हैं। सुबह कर सकते हैं या फिर आप शाम के समय भी कर सकते हैं, पर आप दीपदान ज़रूर से करें। दीपदान करने से हमें कार्तिक मास में किए गए सभी शुभ कर्मों का फल मिलता है, इसलिए आप दीपदान ज़रूर से करें। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।